मंच पर पस्थिप, नरायन सिंगी, सतीश डागर जी, हमारे अधिकारी गड़ और इस पूरे टीम के कैट्टर गांगर साथ, संजीव मिंतर जी और गंधीर जी जो हमारे बीच में उपस्तित हैं, इरिगेशन फ्लॉट डिपार्टमेंट के सभी अधिकारी गड़, ग्राम विकास पूर्ड के सभी मिमराण, और हमारे बीच में उपस्तित, सभी मानने विधायक गड़, मानने पारसत गड़, और सायर सांसत, तो कोई आया नहीं है, लेकिन सभी सांसत गड़. आज, आप सब जानते हैं कि पिछले, दिनों सरकारों के अंदर एक भोड मची है, इसमार्ट सिटी बनाने का, वैसे तो यह देश, गाओं का देश है, लेकिन हर सरकार में बोड लगी है, कि स्मार्ट सिटी बनाई जाए, मैं आप सब लोगों की तरफ से, दिल्ली के मनने मुक्वंत्री अर्विंत के जरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ, कि उन्होंने सोचा, कि जिस तरह से पूरे देश के अंदर स्मार्ट सिटी बनाने का अवियान चल रहा है, उसी तरह से, दिल्ली के गाओं को भी स्मार्ट बनाने का मिसन उन्होंने सुरू किया, इसके लिए मैं चाहता हूँ, कि जोरदार तारियों से माने अधिन के दिलाज कर गाओं के अधिराज कर पणके, जोदों ने इस बात को सोचा, और यह ज़रूरी है, क्योंकि जब हम देश की बात सोचते हैं, तो गाओं को माइनस करके भारत देश नहीं बज़ता है, अगर स्मार्ट काओं बनेगा, तह भी स्मार्ट सिटी भी बन सकती है, और दिल्ली देश के राइधानी है, जिस तरह से पूरा देश दिल्ली से सीखता है दिल्ली के हजारों काउं के विकास का रास्ता दिल्ली सरकार के इस मॉडल से आगे बढ़ेगा हमें इस बात की उपिद है अभी दिल्ली के अतर गाउं के विकास के लिए ग्रामी विकास बोर्ड रूरल डेवलप्मेंट बोर्ड का गठन पहले हुआ और उसके तहर पिछले तीन साथ से अलग-अलग गाम के छित्रों में काम हो रहे थे लेकिन आप सब को पता है कि धीरे धीरे इतने रूरल पिले जाएं रूरल गाउं में वो अर्बनाईज होते जा रहे और जो रूरल डेवलप्मेंट बोर्ड था उसका जो मैंडेट था कि जो जो गाम अर्बनाईज हो जाएंगे वहाँ पर विकास का काम वो बोर्ड नहीं करेगा इन परिस्टियों को देखते हुए दिल्ली सर्टार ने गड़े लिया कि हमें दिल्ली के सभी गाहों के विकास के लिए बोर्ड का गठन करना है दिल्ली के सभी 365 के 365 गाहों ने विकास के गठी को आगे बढ़ाना है और उसके लिए दो मैने पहले विले जवलप्मेंट बोर्ड ग्राम विकास बोर्ड का गठन किया गया है जिसकी दो बैठके हो चुकी है और मैं आपको सुचित करना चाहता हो कि केवल दो महिने के अंदर ही ग्राम विकास बोड ने दिल्ली के अलंग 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 छेतरों के लिए लगबद चार सो इस्किमों को पास किया है जिससे गाउं के विकास के एक लए तरव पिरोप AH होनी के राश्ता बन सकता है लेकिस दिल्ली सरकार की जैसी मंसा है आप जानते हो हम चाणते हैं कि विकास के राश्ते में वहां के लोगों की सीधे साभाद़्ता हो ये जो गाउं में बजट जबरा है सरकार लगाने जा रही है ये पैसा गाउं के लोगों के टैक्स का पैसा है आपके टैक्स का पैसा है आपके टैक्स का पैसा है आपके तो उपर क्या परपर आ रही है काउं में हो या सार में काम तो होते हैं लेकिन हम सोचते हैं तो सरकार का काम में हमारा क्या नहीं ना देना है? इंजिनिया नंठेके काम, चाहे कैसा भी इंट लगाएं, कैसा भी मसाला लगाएं, हमें टेंसर नहीं होती है. लेकिन अगर अपना हम घर बना रहे हो तो हमें लगता है कि ये घर हमारा है और हमारे पैसे से बन रहा है तो एक-एक इंट हम चेक करते हैं उसकी मोनिटरिक करते हैं सुबह साम देखते हैं लेकिन धर की बाहर की सड़क जिसपर हम सुबा से साम तक चलते हैं वो सड़क अपनी में लगती है हो लगता है वो तो सरकार बना रही है सरकार का पैसा है सरकार का इंगिनियर है सरकार खाटे के दार है हम ये क्या ले ना देना मौलã में इक तो लोग ऐसे होते है जिनको चैन नहीं होता तो चार आउट नाट गेंदें बोलें फ़र्जी में इक बड़ा रगता है क्या नहीं दिना इसका इस सोच को बदलना है इस देश के अंदर एक ऐसी सोच पैदा कर दी गई कि कुछ मेरा है और कुछ देश का है जो देश का है उसको हमें चिन्ता करने की जरुआ नहीं है और इसी दिए पूरा रष्टाचार की गांगूतरी फैल रही है सरकारों के पास जो भी पैसा आता है एक एक पैसा जन्ता का पैसा है दल्ले सरकार के खजाने में जो भी पैसा है वो दिन्दे वालों का पैसा है कहते के सरकार के पास जो भी पैसा है वो जन्ता का पैसा है इस देश के अंदर जब एक व्यक्ती एक माचीस के दिन लिए खरीदता है तो टाइक्स देता है जब एक गरीब से गरीब माबाब अपने बच्चे के लिए एक चट्री बढ़ियान खरीद कर लाता है तो टाइक्स देता है जब उसके पढ़ाई के लिए किताब खरीद कर लाता है तो टाइक्स देता है उसके लिए एक चॉमलेट खरीद करके लाता है तो टाइक्स देता है सुबा से साम तर्म अपने जिन्दकी से काम नहीं कराती है और ये हमारे दिमाग में बाद एक दिन में नहीं बैठी तेरे दिने इन राज़ी दिप्यों ने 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 पार्टियों ने दिने दिने हमारे दिमाग में बिठा दिया कि तेरा तो ये दाइरा है मेरा तो ये दाइरा है इस तेने मेरे को ख़ताम करके जो मुझभी है वो देश का है और जन्ता का है इसे ही अस्थाफित करने के लिए जिद्धी सब्सक्राब में हो ज़िए लेकिन ये काम के वाल अर्मिन के जिरिवाल से अकले नहीं हो सकता है दिल्लि के चंतर मंत्रियों से नहीं हो सकता गाउं के विकास में इमानदारी के साथ आगे बढ़ने के लिए दिल्लि संकार ने नहीं पहर गया है हम पूरे दिल्ली के 365 के 365 गाउं में Village Development Committee ग्राम विकास समिती का बठक कर रहे हैं जिसमें उसी गाओं के लोगों के उसी गाओं के हमने निवेदन किया है कि सभी सभाज के लोगों उस कमेटी में महिलाओं को भी रखा जा उस कमेटी में युवा जो छात रहे हैं उनको भी रखा जा जिससे कि वो सोच सके कि गाओं के विकास का रास्ता आगे कैसे बढ़ सकता है ये कमेटी अपने गाओं के लोगों के बीच में मीटिंग करके वहां से प्रस्ताव बनाएगी और विधायकों के माद्यम से ग्राम विकास बोर्ड को समित करेगी और फिर बोर्ड उसकी प्रस्ताव को पारिद करके अलागला के जिंस्यों के माद्यम से इसको लागू करने का काम करेगा तो जो विकास की आत्रा है उसमें गाओं के लोगों की हिस्सेदारी भी हो गाओं के लोगों की निगराणी भी हो इसके लिए ग्राम विकास समित्यों का गठन किया जा रहा है और मैं बदाये देना चाहता हूँ कि बिछले दो महिने के दौराण ही हमारे मारने विधायकों के माध्यम से ग्राम विकास समित्य के कमिटी के जो मेंबर हैं इस्टेट के उनके माध्यम से आज देजी के साथ दिल्ली के गाओं में ग्राम विकास समित्री के गठन का काम आगे बढ़ रहा है और जितने ग्राम विकास समित्री के सदस आज यहां पर आए हैं मैं उनका पूरे दिल्ली सरकार के तरफ से पहे दिल से स्वाहत करता हूँ उटको नमज करता हो कि आपने लिए इसे मतारी को शारा है क्योंकि दिरे-दिरे हम इस बात से चिर्टित तो रहते हैं कि नेताओं की, अधिकालियों की, करबचालियों की मर्मानी बढ़ती जा रही है लेकिन हम इस बात से भी अपने आस पास देखते हैं कि हमारी लामरवाही भी बढ़ती जा रही है हम दिरे-दिरे समाजी कामों में सबके कामों में इससे लगना कम करनी है और अपने कामों पर चित्ता ज़्यादा रहती है सामोहिता दिरे-दिरे खतब हो रही है आप सारे लोग गाउं के रहने वाले हो मैं भी एक गाओं का बेटा हूँ मुझे याँ है कि हमारे गाओं में जब पहले साधी होती थी किसी भी समाज के किसी भी बेटी की साधी हो बेटी के माब आपसे जिनता पुरे गाओं के बुजुद्बों की और जो जिम्मेदार लोग होते थे उनकी होती थी किस कमी भी उस बेटी के ओ, उसकी साधी के लिए माब आपको दूद खरिदना नहीं पड़ता था तीन-तिन गाउं, चार-चार गाउं, पांच-पांच गाउं, दस-दस गाउं से लोग सुबा-सुबा अपने घर से दूद निकाल करके और दूद पहुंचा जाते थे कि हमारे तरब से यह सजोग है बेटी किसाधी के लिए, जो बेटी के लिए दिया जाता था पूरा गाउं, मुझे हमने गाउं का याद है, सारे हर दर से लेख, एक ट्था होता था हमारी माँ भैने एक ट्था करके ले करके जाती थी और दुलाए को देती थी वो बेटी की सादी के वर उस बेटी के माँ बापकी रेच होती थी पुरे गाहों की होती थी ये सामाजी की जिम्मेदारी और चेतना थी और इसी सामाजी की चेतना ने गाहों के अंदर रश्णाचार को खत्म किया था गाहों को खतम किया था क्योंकि अगर एक ने गलत किया तो दूसरा टोपने वाला था कहने वाला था मुझे रखता है कि हमने अपने समाज की जो सामजुता की परंपराथी उसे पुनर जिवित करना है और यह जो विलेंग डिवलप्मेंट कमिटी है इसकी यही जिम्मेदारी है कि उस गाओं के अंदर जो विकास का काम करना है उसे सरकार तक पहुचाए और सरकार की तरफ से जब विकास कारी सुरू हो तो उसकी मॉनिटरिंग करें मैं यह चैलेंज के साथ कहना चाता हूँ कि दिल्ले के अंदर जो आज सरकार बनी है चाहे कोई विकास का काम हो ना तो मुख्य मंतरी एक रुपए का लेता है घूस ना तो मंतरी लेता है ना उधायक लेता है इसलिए आप से कहना चाता हूँ कि अकर कोई भी एदिकारी कोई भी फ्रेकेदार घलत काम कर रहा है तो आप निक्राली रखना आप हमें सुचित करना कारवाहि करने की जिम्हथारी हमारी है तो तस परितर हम से कहना करें और इसलिए हम चाते एक समय में देश के प्रदान वंतरिमान में राजियो गांदी जी ने कहा था कि जब सरकार से सो रुपे निकलता है तो दस रुपे पहुँचता है सो पैसे में से दस पैसे हमारी सरकार की एची तमन्ना है कि सो रुपे का अगर बजट पास हुआ है तो सो के सो रुपे गाउं में लगना चाहिए उसके से एक पैसा भी दिखर सो रुप नहीं होना लेकि ये तभी संपा हो सकता है कि जब आपके तरफ से इसका यूग मिले लेकिन साथ साथ ये भी कहना चाहता हो कई लोग इसका दुरुपयोग भी करना चाहते है ये जो सौ का सौ पैसा है काम में लगना चाहिए ना मंत्री के पास जाना चाहिए ना विदायर के पास जाना चाहिए और ना गाओं के किसी गुंडे के पास जाना चाहिए जंता का पैसा है और जंता के विकास में लगना चाहिए सिद्धा का सिद्धा हमें जितना ये नफरत किसी अधिकारी और ठेकेदार के भश्टाचार से उतना ये नफरत हमें किसी कोई आम आदमी पार्टी का कारकरता बन करके कोई विले डेवल्लप्मेंट कमीटी का मिंपर बन के विले डेवल्लप्मेंट बोर्ड का सदस्थ बन के अगर अग्दलाली और मेवानी करने की कोसिस करता है तो उससे ज़्यादा नफरत हमें उसके काम से इसलिए आपसे कहना चाहता हो कि अगर हम मिल करके काम करेंगे तो मुझे यकीन है कि जिस तरह से दिल्ली के अंदर सारी बालाओं के बाल काम बढ़ रहा है दिल्ली के गाओं को बदलने का जो गाओं को स्मार्ट बनाने का विसंद दिल्ली सरकार ने अर्विंद के जरिवाल जी ने सुरू किया है हमें उमीद है कि हम इसको पूरा करेंगे हमें इस बात का अफसूस जरूर है कि पिछले मार्च के महीने में दिल्ली सरकार ने 600 करूर रुपे का बजट गाउं के लिए रखा कई लोग कहते हैं कि जो हम लोग ये बात कहते हैं कि दिल्ली सरकार को सही से काम ने करने दिया जा रहा है परसान किया जा रहा है कई लोग बोलते हैं कि साइद हमसी पैंची ने लेकिन ये बात करने हैं मैं आपके हरी कि इसका पैडान क्या है मैं आपको बताना चाहता हूँ दिल्ली विधान सबाने दिल्ली की सरकार ने मार्च के महिने में बजब सत्र में 600 करोर रूपया दिल्ली के 365 काओं के विकास के लिए 600 करोर दिल्ली की आज तक इसे सरकार में 600 करोर का बजब नहीं दिया लेकिन जो सारा चक्र भी हुआ है जिस तरह से अधिकालियों को और जिस तरह से सारे सिस्टम को ढराने की और ठंकाने की और जिस तरह से परिसान करने की कोजिस हो रही है हमें इस बात का अफसूस है कि मार्श के महीने से लगे हुए पीछे पढ़ते पढ़ते अधिकालियों से तगाता करते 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 और मई में बोर्ड बन ज़र गया होता तो अब तक काउं के विकास का एक प्रदम हम आगे बढ़ चुके होगे। लेकिन जो हुआ सो हुआ बोर्ड का गठन हो चुका है बोर्ड में अधिकारियों के न्युक्ति हो चुकी है दो बोर्ड मीटिंग अपना कर चुका है और दो बोर्ड की मीटिंग में लर्मा कितने का पास हुआ है दोनों मिलाके दो मिट्गों में जो पुरा अलग-अलग जगह से काम का प्रस्ताव आया था साड़े चार सो करोन का प्रस्ताव वोट ने पास कर दिया है जिसको हमें जमित करने जाना है लेकिन इसके लिए हमारा आपसे निमिदन है कि जो जो प्रस्ताव आये उसके लिए जो विलेज डिवलप्मेंट कमेटी बन रही है और जहां नहीं बनी है वहां के जीसे हमें आगे बढ़ाना है इस विलेज डिवलप्मेंट कमेटी को अपने गाओं की एक सबा करनी है मुटिक करनी है और उस मिटिंग में सारे लोगों के सामती से जो काम सबसे प्रियोर्टी बेस पर तहे होगा वहाँ पर हम टेंडर और काम को सबसे आगे सुनु करेंगे क्योंकि देखो काम होना जरूरी है जतना उतना लोगों की साभागिता जरूरी है क्यांकि काम हो भी जाए और लोगों को पता भी नहीं बात में सिकायत करने आएं उससे बहतर है कि यह कमेटियां सक्री हो और हर जगा इसकी मीटिंग करके और इस काम को किया जाए दूसरा अमारा आपकू एक बात बतादो कि जो ये जो board बनाए इसमें जो काम है उसका जो system है वो एक बार मैं आपको बतादो ये जो कमेटी बन रही है ये कमेटी अपने गाउं में पंचायत करेगी गाउं के पंचायत से काम का प्रस्ताव बनेगा और फिर MLE के लेटर के माद जबसे ये बोर्ट में सम्मिट होगा जो बोर्ट उसका बिचार करता है और वहाँ पर पास होने के बाद फिर ये इस्टिमेट के साथ हमारा जो आप पारित करेगे वो इंजिनियर इस्टिमेट बनाएंगे और वो इस्टिमेट के साथ मिले का डिटर आएगा उस पर बोर्ड विचार करेगा और जो बोर्ड में पास हो जाएगा उसको फिर दियम के पास बिजा जाएगा इस्टेटरस, लैंड इस्टेटरस के लिए और उसका क्लिरेंस मिलने के बाद ये और वरकाडर का काम शुरू होगा और वहाँ जमीन पर काम उतरेगा इस पूरे प्रासेस में छे से लगबक पान से छे महीने सारा प्रक्रिया में लग जाते हैं इसलिए आप जो भी काम आप कमेटी के लोगों का एक सवाल था कि आज अप जाकर के कहें फिर लोग हमसे पूछते हैं तो उनको आप जो भी काम आप ले रहें उसमें आप उनको जरूर बोले कि ये पान से छे महीने में ये सारा प्रासेस पुरा उपर के काम जमीन पर उतर जाएगा जिससे की और उसको आप फालो अब भी करते रहें हर विधान सबा में हर विधान सबा में जितने गाओं है वहाँ हर गाओं की कमेटी बन रही है एक विधान सबा पे हम इन चार्ट बना रहें और हमने 14 इस टिक में प्रदेश को डिवाइट किया जिसमें हमने 14 कमेटी मेंबर पनाए हैं और उस कमिटी के हमारी चेर्मेन और वो चेर्मेन हमारे साथ बैठे हैं इनके माजम से सरकार सिदे समवाद में है मान्य विधायकों के साथ बोर्ड की मिटिंग जो होती है उसमें उनकी कोई समस्या होती है उस पर भी हम चर्चा करते हैं तो इस सिस्टम से हम इसको आगे बढ़ाना चाहते हैं रुटीन काम में एक बात में बताओं जब ग्रामिन विकास बोर्ड था ग्रामिन विकास बोर्ड चौपालों के दिर्माडों मरम्मत का काम नहीं करता था पिछले दिनों बवाना का चुनाव था सब आके से मुझे बवाना के सबी गाओं में जाने का मोका मिला मैं जिसमी गाओं में गया हमारी बड़ी-बड़ी मानता हैं आती थी बहुत ती थी लग्रा और कुछ करना या मत करना मेरी ये चौपार ठीक कर देना ये हमारे दादा की निसानी फिर हमने जब ग्राम विकास पोर्ड बना तो हमने ये नड़े लिया है कि दिल्ली के जितने गाओं है ये ग्राम विकास पोर्ड सारे गाओं में जहां भी जरूत है आपके लिए चौपाल गर और बरात गर का दिर्मान भी इसी बोर्ड के मातर से किया जाएगा इसके लिए इस बोर्ड ने इसको स्विकार कर दिया है आज के सम्मेलन का एक और मकसद है जिसको अभी आपको और आगे बढ़ाना है सामाने तोर पर गाओं के विकास के लिए हम काम कर रहा है आगे बढ़ रहा है लेकिन हमने इसलिए निवेदन किया है कि हर कमेटी में कम से कम दो छात्रों को रखा जाए क्योंकि बुजर्गों का पुराने से प्यार होता है और जो यूँआ है उनको भविस्ट से प्यार होता है तो वो अपने भविस्ट का स्मार्ट काउट में क्या चाहते है उनका भी विचार हम जानना चाहते है समझना चाहते है और इसलिए हमने ये बात कमेटी के मेंबर से बोनी थी कि हर जगा सुचित करें कि हर जगा कमेटी में दो इस्टूटेंट्स को रखा जाए क्योंकि वो स्मार्ट गाउं वही बना सकता है हमारी कोशिस ते और सपना है कि गाउं में परंपरा भी रहे और आजुनिकता भी रहे हम अपनी परंपरा के साथ मुहब्बत करें और दुनिया के अंदर जो कुछ भी आगे बन रहा है वो हमारे गाउं में भी हो इसलिए बुजुर्गों के साथ युवाओं को कमेटी में आप जरूर रखें और मैं चाहता हूँ कि अभी प्रजेंटेशन होगा और उसके बाद दिल्ली के गाउं को स्मार्ट बनाने के लिए इतना चाहिए इस पर आदमी आप कुछ सुझाव दे सकते हैं बाद में भी अपने कमेटियों के माद्यम से आप चर्चा करके अपना एक प्रस्ताव बना करके हमें देगे तो फिर बोर्ड आके उस पर विचार करेगा कि क्या क्या और चीजों को करने की जरुवत है ये जो बोर्ड है हर साल आपके हर गाउं के विकास के लिए अपना बजट ले करके आता है इसलिए आप लोगों के सुझाव के माद्यम से हम धेरे धेरे गाउं में जो जो आदो निक्षीजों की जरुवत है उनको भी हम ले करके आएंगे और हम चाहते हैं कि दिल्ली के अंदर जैसे महला क्रिनिक आप पुरे देश के लिए एक रोल मॉडर बन गया है दिल्ली के अंदर जैसे बिजली और पानी में जिस तरह से हमने पानी फ्री किया है जैसे हमने बिजली के दा मादे किया है पुरे देश के सरकारों के लिए एक रोल मॉडर बना हुआ है जैसे हम सिक्षा में स्कूलों में क्राक्ति कर रहा है सरकारी स्कूल को बदल रहा है पूरे देश के लिए रोल मॉटर बंद रहा है उसी तरह से हम चाहते है यह दिर्ली के स्माट काउ सरकार खिज्श्टान में किसे की भी हो लेकिन हर सरकार के ओपर दबाओ है कि गाउं का विकास करना है तो दिर्ली के स्माट काउं से देख़ू इस सम्ने खुले करें के ये मिजन आगे बढ़ रहा है और हमें उमीद है कि आप सम लोगों के सायोक से हमारे जो बोڑ के इतने अधिकारी हैं एरिगेसन फुलड डिपार्टमेंट के जो हमारे अधिकारी हैं और सारी मन्नी विधायकों के सायोक से इस मिसन को भी हम पूरा करेंगे और दिल्ली का गाओं सहर से भी स्मार्ट बढ़े इस मिसन को हम साकार करने के तरफ आगे बढ़ेंगे आप सम लोगों का पुना स्वागत करते हुए बहुत बहुत धन्यवाद इंखिलाब के लिए